ये kahani चतुर नाई और लालची दूध वाले की है, पूरी सुनना। एक बार की बात है, मदनपुर गांव में रामू नाम का एक नाई रहता था। उसकी दुकान गांव के चौराहे पर थी, जिससे वह पूरे गांव में प्रसिद्ध था। वह अपने बाल काटने से ज़्यादा चंपी करने के लिए ज़्यादा प्रसिद्ध था। एक दिन रामू अपनी दुकान में बाल काट कर शाम को घर गया। घर जाने पर रामू की पत्नी ने बताया कि चंदू दूध वाले ने दूध का दाम बढ़ाकर तीस से चालीस कर दिया है। यह सुनकर रामू को बहुत गुस्सा आया और उसने कहा कि यह एक तो चंदू दूध वाले का दूध इतना पतला है, फिर भी उसने अपने दूध का दाम बढ़ा दिया। लेकिन हम कर भी क्या सकते हैं, क्योंकि गांव में एक ही दूध वाला है। अगले दिन फिर रामू अपनी दुकान पर बाल काट रहा था। तभी दो आदमी बाल कटाने के लिए दुकान में आए। उनमें से एक आदमी रामू से बोला, मैंने सुना है आपके गांव में दूध का दाम चालीस रुपये है। रामू ने कहा कि यह दाम पहले तीस रुपये था, लेकिन अभी चंदू दूध वाले ने दस रुपये और बढ़ा दिए हैं। फिर उस आदमी ने बताया कि हम दोनों पास के गांव से आए हैं। हमारे गांव में दूध का दाम बीस रुपये लीटर है। बताओ, हम ही वहां पर दूध देने का काम करते हैं। रामू ने उनको कहा कि आप हमारे गांव में भी दूध बेच दी बेच लीजिए। रामू ने कहा कि आप हमारे गांव में भी दूध बेच लीजिए, इसके आप पच्चीस रुपये लीटर कर सकते हैं। मैं इसके लिए गांव वालों से बात भी कर लूँगा। यह सुनकर दोनों बहुत खुश हुए। कुछ देर में गांव में गांव के बाकी लोग और चंदू दूधवाला भी दुकान में आया। रामू ने बड़ी चतुराई से पूछा, चंदू, तुमने पिछले महीने महीने ही नई भैंस ली है। अब दोनों भैंस प्रतिदिन का कुल कितना दूध देती है? चंदू ने कहा कि दोनों भैंस कुल मिलाकर तीस लीटर दूध प्रतिदिन का देती है। रामू ने चंदू से फिर पूछा, क्या तुम्हारा सारा दूध बिक जाता है? चंदू ने कहा कि भगवान की दया से सारा दूध बिक जाता है, क्योंकि मैं दस रुपये दस लीटर दूध हलवाई को, दस लीटर कुल्फी की दुकान में, पाँच लीटर सेठ जी को, चार लीटर वकील को और मास्टर जी के पास देता हूँ। बाकी बचा एक लीटर गांव के बारह लोगों को दे देता हूँ। ये बात चतुर रामू ने पकड़ ली और चंदू से कहा कि तुम्हारी दोनों भैंस तीस लीटर दूध देती है, लेकिन तुम्हारा पैंतालीस लीटर दूध गांव में किस प्रकार बेचते हो? इसका मतलब तुम दूध में पानी मिलाते हो, तो तभी तुम्हारा दूध पानी की तरह पतला होता है। दुकान में बैठे गांव के और लोगों ने भी जब यह सारी बात सुनी तो उनको भी पता लग गया कि चंदू दूध में बहुत पानी मिलाता है। जब गांव के लोग चंदू की पिटाई करने के लिए उसके पीछे गए तो वह भाग गया। इसके बाद रामू ने गांव के लोगों से बात करके दूसरे गांव का दूध पच्चीस रुपये प्रति लीटर में लगा लिया। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि इससे गांव गांव वालों को कम दाम और अच्छा दूध मिलने लगा और चंदू दूध वाले को भी अपनी करनी का फल मिल गया। I hope आपको आज की ये कहानी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करना। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।